सबको क्लियर है? हाँ जी, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? चलिए, आजाद की जन्मभूमि से, हाँ जी नमस्कार, नमस्कार भूरेलाल जी, सभी को नमस्कार। बताइए ऑडियो वीडियो सबको क्लियर है? एक बार कमेंट करके बताइएगा सभी लोग। हाँ जी, ऑडियो वीडियो सबको क्लियर है? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। चलिए शुरू करें हम लोग। चलिए सभी लोग एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए, मैं भी थोड़ा शेयर कर दूं क्लास को, आप लोग भी एक बार शेयर कर दीजिएगा क्लास को, ठीक है। ऑडियो वीडियो क्लियर हो तो बिल्कुल सभी लोग वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करें, ठीक है। हाँ जी, चलिए गुड मॉर्निंग। हाँ जी, good morning, good morning. All clear है? पिक्चर ऑडियो वीडियो सब क्लियर है, ठीक है। चलिए शुरू करें फिलहाल हम लोग। देखिए सबसे फर्स्ट की डेली आपकी क्लासेस जो लगते हैं उसके लिए आप बिल्कुल तैयार रहिएगा। कंप्यूटर की भी क्लासेस लग रहे हैं और आज से मतलब कि प्रबंधन की भी क्लास आपकी लग रही है, उसके बाद रीजनिंग का भी स्टार्ट होने वाला और हिंदी का रोज चल रहा है, हिंदी का आपका रोज चल रहा है, हिंदी और कंप्यूटर। ये आपने देखा होगा पर डे रेगुलर, और साइंस की भी क्लासेस आपकी रेगुलर चल रही है, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा 29 नवंबर से टारगेट बैच स्टार्ट हो रहा है। तो टारगेट बैच जो स्टार्ट हुआ है इसमें आप बिल्कुल डेमो ले सकते हैं और हमारा टारगेट भी बस यही है कि जो क्वालिटी है बस आप उसको मेंटेन करो। अगर आपको लगता है कि हमें तैयारी करनी चाहिए तो हमारी क्वालिटी जो है उसके साथ कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम लोग रैपिड फायर राउंड के बारे में बात करते हैं, जो हमने पढ़ा हुआ है उसी के बारे में एक नया लेके हम लोग चलते हैं। तो रैपिड फायर में सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमने कल भी बताया था कि बताइए हाल ही में कौन सी राज्य सरकार ने अभी हाल ही में मतलब अमल ए एम एमलन, एमलन का मतलब होता है एनीमिया, एनीमिया मुक्त जिसको हम लोग कहते हैं लक्ष्य अभियान, एनीमिया मुक्त जो हमारा लक्ष्य रखा गया, अभियान रखा गया है, तो ये बताइए किस राज्य के द्वारा चलाया गया था? तो ये कौन सा राज्य है? उड़ीसा। और उड़ीसा की जब हम बात करते हैं तो उड़ीसा के द्वारा ये सर चलाया गया। किसके द्वारा चलाया गया? उड़ीसा के द्वारा ये चलाया गया। हाँ जी, सभी को good morning, good morning. Session को सभी लोग एक बार लाइक जरूर किया करिए, ठीक है। चलिए अब अगला बोला उड़ीसा की सरकार की अगर हम बात करें तो मैंने आपको बोला भी था कि नवीन पटनायक, ये याद रखिएगा नवीन पटनायक वहां के कौन है? यहाँ के सीएम है। और यहाँ के अगर गवर्नर की आपसे पूछ लिया जाए तो गणेशी लाल यहाँ के कौन है? गवर्नर है। तो गणेशी लाल यहाँ के कौन है? गवर्नर है। उसके बाद हमसे पूछ लिया जाए कि भाई साहब ये आखिर ये क्यों योजना चलाई गई है, तो ये योजना चलाई गई थी किसके लिए? तो खास करके जो वहां के एनीमिया जो होते हैं उसके लिए, ठीक है। हाँ जी, जनरल मैनेजमेंट की क्लास क्यों नहीं लग रही है? देखिए जनरल मैनेजमेंट की क्लास थोड़ी सी सर की तबीयत सही नहीं है, लेकिन आज से आपकी क्लासेस लगेगी।
आज जनरल मैनेजमेंट की क्लासेस लगेगी और आपके समय पर ही लगेगा, ठीक है। आज से कभी आपको रुकेगी नहीं, आप बिल्कुल तैयार रहेगा, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बोला भी था कि सबसे ज्यादा फेमस वहां का कौन है, चिल्का लेक। ये चिल्का लेक आपसे जरूर पूछा जाता है और ये चिल्का लेक ही भारत का पहला है जिसे रामसर साइट में शामिल किया गया था। रामसर साइट मतलब जो बायोडायवर्सिटी होता है, जैव विविधता, तो चिल्का झील भारत की पहली ऐसी लेक है जिसको रामसर साइट में शामिल किया गया था। और सबसे पुराना आपने कोणार्क मंदिर का आपने नाम सुना होगा, और ये कोणार्क मंदिर जिसको हम लोग सूर्य टेम्पल बोलते हैं, ये कहाँ पर है, ये उड़ीसा में ही है। उसके बाद आपने सुना होगा एक और सबसे ज्यादा फेमस जगन्नाथ पुरी, पुरी का आपने नाम सुना होगा जगन्नाथ पुरी, और वहां पर जगन्नाथ जी का एक रथ यात्रा निकलता है। तो ये रथ यात्रा जब वहां पे निकलता है तो इसके नाम से भी ये सबसे ज्यादा फेमस है, जो वहां रथ यात्रा निकलता है। तो चार धाम में से एक धाम फेमस माना जाता है, किसके नाम से, तो जगन्नाथ पुरी के नाम से, ठीक है। हाँ जी, सभी लोग याद रखिएगा, मैंने क्या बोला, जिस भी न्यूज के बारे में पढ़िए उसको पूरा एक बार आप जरूर रिसर्च कर लीजिए। उसके बाद बोला गया निम्नलिखित में से कौन सा शहर है जो 4 से 10 दिसंबर तक भारत में पहली बार जी ट्वेंटी का मीटिंग करेगा। तो मैंने बोला था भारत में जी ट्वेंटी शेरपा, और जी ट्वेंटी ये मान के चलो रोज आपके न्यूज में रहेंगे। जब जी ट्वेंटी हम बात करते हैं तो जी ट्वेंटी की शुरुआत 199 मतलब 1999 1999 से होती है, और इसकी शुरुआत इसे पहली बार फर्स्ट टाइम इसे होस्ट कौन कर रहा है, भारत। और जब इसे भारत पहली बार होस्ट कर रहा है तो ये मान के चलिए इसका पहली बार होस्ट कर रहा है तो इसका पहला शेरपा जो मीटिंग होगा, और वो शेरपा मीटिंग कहां पर होगा भाई साहब, तो ये राजस्थान के उदयपुर में। तो राजस्थान के कहां, तो उदयपुर में इसका आयोजन किया जाएगा। तो बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा उदयपुर। और उदयपुर को हमने आपको बोला था इसको सिटी ऑफ लेक बोला जाता है, इसे सिटी ऑफ लेक बोलते हैं, मतलब सीधी सी बात है झीलों का शहर बोला जाता है, और उदयपुर को झीलों का शहर बोलते हैं, इसलिए ये फेमस है। अब जब हम जी ट्वेंटी शेरपा की बात करते हैं तो एक चीज और आप याद रखिएगा कि अभी जो रिपब्लिक डे हम लोग मना रहे हैं तो सेवेंटी फिफ्थ नंबर का हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो हमारे यहाँ गणतंत्र दिवस, और गणतंत्र दिवस हम लोग कब मनाते हैं, 26 जनवरी को। और 26 जनवरी को जो हम लोग गणतंत्र दिवस अभी मनाने जा रहे हैं, तो उस गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में अभी जो है चीफ गेस्ट के रूप में जी ट्वेंटी के जो मेंबर हैं, तो जी ट्वेंटी के जो सदस्य हैं उनको भी इनवाइट किया गया है। तो जी ट्वेंटी के जितने भी सदस्य हैं उनको भी इनवाइट किया गया। साथ में अगर बोल दे चीफ गेस्ट के रूप में यहाँ कौन आए हैं, तो मैंने आपको बोला था इजिप्ट के प्राइम मिनिस्टर हैं जो यहाँ पर भारत में विजिट करने आएंगे चीफ गेस्ट के रूप में, ठीक है।
अब्दुल अल सीसी का आपने नाम सुना होगा, अब्दुल अल सीसी का। उसके बाद बोला निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी ने अभी अनुमानित 6000 करोड़ से 7000 करोड़ रुपए की जो है भारत की सबसे बड़ी पैकेज्ड पेयजल कंपनी है जिसका नाम है बिस्लरी, और बिस्लरी का अधिग्रहण किसने कर लिया है? तो मैं आपको बता दूं बिस्लरी का जो अधिग्रहण अधिग्रहण है ये किसके द्वारा कर लिया गया है? तो ये कर लिया गया भाई साहब किनके द्वारा? तो टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट के द्वारा। और टाटा जब कंज्यूमर प्रोडक्ट्स की बात होती है तो मैंने आपको कल भी बोला था कि टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के द्वारा इसको ले लिया गया है। और ये कहाँ की है? तो ये भारत की, मतलब पहले ये इटालियन कंपनी थी बिस्लरी, लेकिन 1959 में इसको जो है चौधरी जो कंपनी थी उसकी चौहान कंपनी के द्वारा इसको टेक ओवर कर लिया और बाद में अब जो है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट के द्वारा इसको जो एक्वायर्ड कर लिया जाएगा। आज से कुछ दिन पहले हमने बोला था एयर इंडिया, एयर इंडिया का आपने नाम सुना है, तो एयर इंडिया का जो विमान है ये भी पूरी तरह से टेक ओवर किसके द्वारा कर लिया गया था? तो टाटा के द्वारा। तो टाटा जो है अपने आप में एक ब्रांड है और इन्हीं के द्वारा इसको टेक ओवर किया गया था। तो पंद्रह हजार करोड़ की उनकी जो बोली थी वो पंद्रह हजार करोड़ की थी जो इन्होंने टेक ओवर किया था। ठीक है, अगला बोला गया बताइए कि अभी हाल ही में भारतीय और ऑस्ट्रेलियाई सेना की टुकड़ियों का जो द्विपक्षीय प्रशिक्षण हो रहा ऑस्ट्रा हिंद जिसको हम लोग बोलते हैं, ऑस्ट्रा हिंद 2022 जो अभी मनाया जा रहा है, एक्चुअल में ये राजस्थान में मनाया जा रहा है। तो राजस्थान में जो मनाया जा रहा है तो यहाँ पर एक जगह है राजस्थान में जिसका नाम है महा, महाजन फील्ड फायरिंग। और कहां पर मनाया जा रहा? महाजन फील्ड फायरिंग में ये मनाया जा रहा है। ठीक है, याद रखिएगा महाजन फील्ड फायरिंग। और ये जो आपके रेंज है ये कहाँ है? तो ये राजस्थान का रेंज है जहां पर ये मनाया जा रहा है। और पोखरन रेंज फायरिंग अगर बोला जाए तो पोखरन रेंज फायरिंग भी ये कहां पर है? तो राजस्थान में। तो पोखरन का याद रखिएगा जो उन्नीस में हमारा परमाणु परीक्षण हुआ था, तो परमाणु परीक्षण जो हमारा हुआ था ये कहाँ हुआ था? पोखरण में। तो ये पोखरण भी कहाँ पर है? तो राजस्थान में ही है। तो कभी-कभी आपसे पूछा जाता है कि पोखरण परमाणु परीक्षण जो हुआ था ये कहाँ पर है? तो पोखरण परमाणु परीक्षण भी कहाँ पर है भाई साहब? तो ये है आपका राजस्थान में। और ऐसे भी राजस्थान की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले परमाणु का स्टार्ट किया गया था। और ये देखा जाए तो उस समय एक ऐसी स्थिति थी जहां पर भारत ने छुप छुपा कर परमाणु परीक्षण किए थे। और उस समय जो भारत के प्रधानमंत्री थे वो थे अटल बिहारी वाजपेयी। और अटल बिहारी वाजपेयी जी जो थे ये यहाँ के कौन थे? यहाँ पे उस समय आ, भारत के प्रधानमंत्री थे। और, और एपीजे अब्दुल कलाम पूरी तरह से इनका भूमिका निभाया था साइंटिस्ट का। उसके बाद बोला हाल ही में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार, तो देखिए जब हम बात करते हैं राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार की बात करते हैं तो नाम ही इसका गोपाल रत्न पुरस्कार है। और ये पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो खास करके डेयरी के क्षेत्र में दिया जाता है। और डेयरी के क्षेत्र में इसको जो है गोपाल रत्न पुरस्कार और अभी किसको दिया गया था, तो ये मैं आपको बता दूं, अलग अलग जगह पर जिन लोगों का गाय का पालन होता, पशु पालन जो होते हैं उनके द्वारा ये दिया गया था। और एनिमल हस्बेंड्री यानी पशुपालन विभाग के जो मंत्रालय हैं उनके द्वारा ये दिया गया था। और ये पुरस्कार जो दिया गया पांच, तीन और दो, पहले जो नंबर पर थे उनको पांच लाख का, ये पांच तीन दो मतलब पांच लाख का प्राइस दिया गया फर्स्ट जो किए, तीन लाख का प्राइस दिया गया जो सेकंड किया, और दो लाख का प्राइस दिया गया जो थर्ड किए। और ये सभी प्राइस यहाँ पर दिया गया था। तो बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा कि पहली बार डेयरी के क्षेत्र में ये सबसे ज्यादा दिया गया था, ठीक है। और ये आ, किसके द्वारा, तो ये मतलब ये मान के चलिए डेयरी के लिए क्यों दिया गया, क्योंकि 26 नवंबर को हम लोग हर साल, अभी इसी बार हम लोग हर साल क्या मनाते हैं, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाते हैं। तो राष्ट्रीय नेशनल मिल्क डे हम लोग कब मनाते हैं, तो दुग्ध देव हम लोग जो मनाते हैं दिवस, और ये कब मनाते हैं, 26 नवंबर को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। चलिए इसी बात पर हम आगे की कार्रवाई को शुरू करते हैं। अभी हाल ही में बोला गया कि एक नई फिल्म बनी है, और एक नई फिल्म बनी है जिसमें फिल्म जो जीतने वाली है जिसका नाम आई हैव इलेक्ट्रिक ड्रीम। तो एक्चुअल में क्या है आई हैव इलेक्ट्रिक ड्रीम, ये मैं आपको बता दूं, ये मूवी सबसे ज्यादा अभी फेमस हुई थी, आई हैव इलेक्ट्रिक ड्रीम. और ये सिनेमा को अभी जो दिया गया है, ये सिनेमा को क्या मिला है, तो अभी सबसे सर्वोच्च मतलब गोल्डन पीकॉक, ध्यान से सुनिएगा, गोल्डन पीकॉक अवार्ड जो दिया गया है, और ये गोल्डन पीकॉक अवार्ड से सम्मानित किया गया। और ये किस भाषा में ये फिल्म लिखी गई है, तो ये फिल्म जो है स्पेनिश फिल्म है। कौन सी फिल्म है, तो ये स्पेनिश फिल्म है जो अभी इनको कहां पर, गोवा में, गोवा में जो अभी आयोजन हो रहा है आईफी के बारे में बात करते हैं, International Film Festival of India, I I F I, IFFI, I double F I, IFFI बोलते हैं, International Film Festival of India. और अभी हम लोग इसका होस्ट कहाँ कर रहे हैं, तो तिरपनवे नंबर का होस्ट हम कहाँ कर रहे हैं, गोवा में। और गोवा में इसका आयोजन किया जा रहा है। और गोवा की राजधानी कहाँ पर है, तो मैंने बोला भी था पणजी, और वहीं पर इसको ये गोल्डन पीकॉक पुरस्कार दिया गया था। हालांकि गोल्डन पीकॉक पुरस्कार किसको दिया, किसके द्वारा दिया जाता है, तो जो ग्रुप ऑफ डायरेक्टर होते हैं, माने डायरेक्टर ऑफ इंस्टीट्यूशन जो होते हैं, सारे डायरेक्टर के जो समूह होते हैं वो लोग रिसर्च करते हैं कि कौन सी बेस्ट फिल्म है। और इसकी पहली बार शुरुआत कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी शुरुआत की गई थी। कब की गई थी? 1991 में ये गोल्डन पीकॉक अवार्ड का पुरस्कार का शुभारंभ किया गया था। और 1991 में ही हमारे देश में खुली अर्थव्यवस्था की नीति आई थी। याद रखिएगा, खुली अर्थव्यवस्था की नीति कब आई थी? तो हमारे देश में ये आई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में। और उसी समय डॉक्टर मनमोहन सिंह और पीवी नरसिम्हा राव ने एलपीजी और पीपीपी का कॉन्सेप्ट दिया था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, और यहीं से इसकी शुरुआत होती है। तो बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा, जितने भी लोग देख रहे हैं सेशन को एक बार लाइक करते जाइए। आप लोग सभी लोग एक बार सेशन को लाइक करते जाइएगा। हाँ जी, जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार सेशन को जरूर लाइक करें। तो मैंने बोला था ये कितने नंबर का माना जा रहा, तिरपनवे नंबर का। और यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ पर बेस्ट मतलब जिसको हम बोलते हैं पर्सनालिटी ऑफ द ईयर, देखा जाए चिरंजीवी को जो मिला था ये पर्सनालिटी ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया था। तिरपनवे नंबर का ये स्पेनिश भाषा का फिल्म है जिसका नाम आई है इलेक्ट्रिक ड्रीम। और इलेक्ट्रिक ड्रीम के ऊपर अभी सबसे बड़ा रिसर्च हो रहा है, ये किस भाषा में? तो ये स्पेनिश भाषा में लिखी गई। किस भाषा में? स्पेनिश भाषा में। और ये गोल्डन पीकॉक अवार्ड भारत में ही दिया जाता है। ऐसा मत सोचना कि गोल्डन पीकॉक अवार्ड है तो फॉरेन के लोगों को दिया जाएगा, नहीं, ये भारत में ही दिया जाता है। और भारत का मतलब सिनेमा उद्योग में इसको दिया जाता है, जो नॉन प्रॉफिटेबल जो ऑर्गेनाइजेशन होता है उसके बारे में दिया जाता है। और इस मूवी में दिखाया गया है कि कितना ज्यादा इंस्पिरेशन है और किसके द्वारा दिया गया, चिरंजीवी, जिनको अभी अवार्ड भी दिया गया। और खास करके हमारे यहाँ के इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर है। और यहाँ पर सूचना एवं प्रौद्योगिकी ये ब्रॉडकास्टिंग प्रसारण मंत्री कौन है? अनुराग सिंह ठाकुर। ये खुद वहां पर चीफ गेस्ट अनुराग अनुराग सिंह ठाकुर, ये वहां के चीफ गेस्ट बन के गए थे। और गोवा के जब हम बात करते हैं तो गोवा की राजधानी कहाँ? पणजी। और वहां के सीएम कौन है? प्रमोद सावंत। तो प्रमोद सावंत जो है ये वहां के कौन है? ये वहां के कौन है? तो ये सीएम है। और अगर देखा जाए तो दूध सागर फॉल आपने नाम सुना होगा, बहुत बार पेपर में पूछा जाता है कि दूध सागर फॉल, तो दूध सागर फॉल जो है ये भी कहां पर है भाई साहब? ये आ, गोवा में ही है। और गोवा लिबरेशन जो वॉर हुआ था यहाँ पर ही मनाया गया था, तो बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा। डन। हाँ जी, चलिए सेशन को सभी लोग एक बार लाइक कर देना, ठीक है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं। बोला गया भारत में संभावित लिथियम जया जमा आकलन करने के लिए किस देश में एक टीम भेजी है? मतलब सीधी सी बात है, भारत में संभावित लिथियम जमा, मतलब सीधी सी बात है लिथियम। अब आपको ये पता होना चाहिए कि लिथियम का उपयोग हम क्यों करते हैं। तो एक्चुअल में लिथियम जो है आयन बैटरी होती है, लिथियम आयन बैटरी होती है।
और ये बैटरी का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो ये बैटरी का उपयोग किया जाता है जो इलेक्ट्रिक व्हीकल हमारे यहाँ बनती है, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल जो होती है उसके लिए इसको लाया जाता है। ये अभी मोबाइल में इसका इस्तेमाल किया जाता है और इलेक्ट्रिक व्हीकल जो हमारे पास होते हैं उसके लिए लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया जाता है। और ये सबसे ज्यादा फेमस है। और ये अभी कहाँ पर, तो इनके लिए इन्होंने अर्जेंटीना, जो भारतीय टीम गई है ये कहाँ गई है? अर्जेंटीना गई है। और अर्जेंटीना में वहां पर टीम रीड करेगी, जज करेगी, क्योंकि देखो भारत में लिथियम आयन तो है नहीं, तो भारत में जब ये बैटरी है ही नहीं तो हम लोग क्या करते हैं, बाहर से इंपोर्ट करते हैं, और भारत क्या करता है, बाहर से मंगाता है, और उसके बाद हमारे यहाँ लिथियम आयन को तैयार किया जाता है, जिसमें मतलब कि ऐसी बैटरी जिसकी जो ड्यूरेशन होता है वो बहुत ज्यादा हो। अभी क्या होता है, हमारे यहाँ जो बैटरी बनती है उसमें पानी डले रहते हैं, और जिसमें पानी डली रहती है तो बैटरी की लाइफ बहुत कम होती है। तो इसीलिए लिथियम आयन बैटरी की जब हम बात करते हैं तो इसके लिए एक टीम को कहाँ भेजा गया, अर्जेंटीना। और अर्जेंटीना को रॉ मटेरियल का एक हब माना जाता है। अगर देखा जाए तो मैं आपको बता दूं <clears throat> कि यहाँ पर सबसे ज्यादा अगर देखा जाए तो यूरोप, कोरिया, खास करके इसमें अगर देखो माइनिंग हो गया, रिफाइनिंग हो गया, उसके बाद कैथोड प्रोडक्शन हो गया, सेल प्रोडक्शन हो गया, मॉड्यूल असेंबली हो गया, और ये सारे जो हमारे हमारे पास होते हैं ये कहां पर है, तो लिथियम आयन बैटरी को वहां पर अर्जेंटीना में भेजा गया। बोला जाता कि भारत जो है, भारत की अगर इंपोर्ट की बात करें तो भारत जो यहां पर आयात करता है, एक्सपोर्ट मतलब निर्यात होता है, जो भारत आयात करता है, जो खरीदता है, वो 2019 के अनुसार अगर डेटा निकाला जाए तो लगभग 1.2 बिलियन डॉलर था। 1.2 बिलियन डॉलर हम लोग वहां से इंपोर्ट करते हैं, और जो कि यही रेशियो 2017 में बहुत कम था। मतलब सीधी सी बात है कि देखा जाए तो यहाँ पर लगभग 14,100 टन, 14,100 टन जो है अभी लिथियम आयन कहां पर ओपन खोजा गया है, ये खोजा गया कहां पर, तो ये खोजा गया था कर्नाटका में। तो हमारे पास बहुत ज्यादा इसका सोर्स नहीं है, हम इसके, हमारे पास इसके खजाना नहीं है। लेकिन अगर पूछा जाए दुनिया में सबसे ज्यादा लिथियम आयन को प्रोड्यूस करने वाली कंट्री कौन है, चिली। तो चिली का नाम सुना होगा, जो 8.6 मैट्रिक टन चिली जो है आ, वो करती है। दूसरे नंबर पर कौन है, तो ऑस्ट्रेलिया है, और ऑस्ट्रेलिया के साथ हमारा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन हुआ है, 2.8 मैट्रिक टन है। उसके बाद हमारे पास है अर्जेंटीना, तीसरे नंबर पर आती है अर्जेंटीना आती है। तो अर्जेंटीना जो आती है ये वहां पर प्रोडक्शन होता है 1.7 मैट्रिक टन होता है। तो सबसे टॉप नंबर पर देखा जाए तो वो चिली है। उसके दूसरे नंबर पर कौन है, ऑस्ट्रेलिया। तो भारत का जो है लिथियम आयन के लिए ऑस्ट्रेलिया के भी समझौता भी शामिल हुए हैं। और आपने देखा होगा कि जब भी किसी देश के साथ हमारा समझौता होता है तो वहां पर एक चीज बहुत ही अलग होती है कि यहाँ पर चिली के साथ तो 8.6 मैट्रिक टन प्रोड्यूस करता है, लेकिन वहां पर इसकी बहुत ज्यादा उपयोग नहीं होती है। लेकिन भारत कहता है कि 2025 तक और बल्कि 2030 तक भारत में लगभग 50% से भी जो ज्यादा कारें होगी या बाइक होगी या स्कूटी होगा, वो सारे किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, इलेक्ट्रिक में हो जाएंगे। और अगर ये इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट होते हैं तो ये मान के चलिए हमारे यहाँ जो खास करके सबसे ज्यादा पेट्रोल का जो अभाव होता है उसकी प्रोडक्शन पर ज्यादा बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाएगा और इलेक्ट्रिक व्हीकल को सबसे ज्यादा बेस्ट पार्ट बनाया जाएगा। क्लियर है सबको? हाँ जी, जय जौहर कुंदन जी, अनिता जी। मैंने बोला कि हर चीज को आप अच्छे से पढ़ते जाइए और एक एक चीज को आप अच्छे से रीड भी करते जाइए। क्लियर है सबको? और इसी के बेस पर हमने एक एक करके आपको बता दिया। ठीक है, चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं। अगला हमसे पूछा गया यूनेस्को के, यूनेस्को में किस शहर के संग्रहालय बहाली परियोजना को उत्कृष्टता पुरस्कार दिया गया? तो सबसे पहले मैं बता दूं, यूनेस्को में, यूनेस्को में किस शहर को संग्रहालय मतलब किस शहर के म्यूजियम को दिया गया बेस्ट, किसके लिए ये दिया गया? यूनेस्को के द्वारा परियोजनाओं का उत्कृष्टता पुरस्कार दिया गया। अब देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं यूनेस्को। जब हम यूनेस्को की बात करते हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं यूनाइटेड नेशन। इसका पेपर में बहुत बार फुल फॉर्म पूछा जाता है, जिसे हम बोलते हैं United Nation Economic, United Nation Economic Scientific, Scientific and Cultural Organisation, Cultural Organisation, United Nation Scientific and Cultural Organisation. ये ऐसी एक संस्था है जिसने पहली बार कब, कब तो 1945 में इसकी स्थापना होती है, मतलब 16 नवंबर को, 16 नवंबर 1945 को स्थापना होती है, जिसको कहां से फाउंड किया गया था? लंदन से। लंदन किसकी राजधानी है भाई साहब? यूके की राजधानी है लंदन। और ऋषि सुनक का आपने नाम सुना होगा, तो ऋषि सुनक वहां के अभी कौन बने हैं? तो ये प्रधानमंत्री बने हैं ऋषि सुनक। और ऋषि सुनक वहां के कौन बने हैं? प्रधानमंत्री। तो लगभग 16 नवंबर 1945 को इसकी स्थापना होती है, लेकिन अभी जो इसका मुख्यालय, वहां बैठक जरूर हुआ था, लेकिन इसकी मुख्यालय कहाँ रखी गई है? फ्रांस। और फ्रांस की राजधानी कहाँ पर है? पेरिस। और पेरिस में, फ्रांस में इसकी क्या रखी गई है? हेडक्वार्टर। तो अभी क्या हुआ कि यूनेस्को हर साल अपना हेरिटेज देती है और 1983 से, 1983 से दुनिया के जितने भी विश्व धरोहर होते हैं उन सभी की एक सूची तैयार करती है और उस विश्व धरोहर में हमारा भारत भी शामिल है, जिसमें ताजमहल हो गया, एलोरा की गुफाएं हो गया, अजंता की गुफाएं, ये दोनों कहां पर है? महाराष्ट्र में। और ताजमहल कहाँ है? आगरा में। ऐसे ऐसे करके हमारे पास अलग-अलग जगहों को यूनेस्को के लिस्ट में शामिल किया गया। अब उसके बाद अगर पूछा जाए कि अभी किस शहर के संग्रहालय की बहाली परियोजना में दिया गया है, तो यह है भाई साहब मुंबई।
तो मुंबई के म्यूजियम को इसके अंदर क्या किया गया, शामिल किया गया। और वहां पर भी छत्रपति शिवाजी, ये एक्चुअल में क्या है, मुंबई में ये है वहां पर, तो जहां पर इसको रखा गया। क्लियर है सबको? हाँ जी, सेशन को सभी लोग लाइक जरूर करते जाएगा। <clears throat> यूनेस्को का मुख्यालय कहां पर है? पेरिस में। और उसी तरह अगर हमें बोल दिया जाए, दो ऑर्गेनाइजेशन और है जो पेपर में पूछे जाते हैं, आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक और एक हमारे है यूएनओ। अगर यूएनओ का मुख्यालय अगर पूछ दिया जाए तो ये होता है न्यूयॉर्क। तो न्यूयॉर्क में जो है इसका मुख्यालय है, ये याद रखिएगा। और वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ का अगर पूछ लिया जाए तो ये कहां पर है? वॉशिंगटन डीसी। तो एक हेडक्वार्टर आपके पेपर में जरूर पूछे जाते हैं कि कौन सी संस्था कहां पर है, इसका मुख्यालय जरूर पूछा जाता है। तो आईएमएफ की अगर बात करें, वर्ल्ड बैंक की बात करें, विश्व बैंक और अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष, ये दोनों का मुख्यालय कहां? वॉशिंगटन डीसी में। और यूएनओ जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ है, इसका मुख्यालय कहां पर है? न्यूयॉर्क में। स्थापना अगर पूछ दिया जाए तो 24 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। और इसकी स्थापना जो भी जो है 1944 में, मतलब इसकी स्थापना होती है आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक का। हालांकि कहीं कहीं आपको 1945 भी लिखा रहता है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, दो चीजों को यहां पर शामिल किया गया यूनेस्को के लिस्ट में। तो ये मान के चलिए बेस्ट एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया, कल्चरल हेरिटेज अवार्ड, इसको बोलते हैं कल्चरल हेरिटेज अवार्ड दिया गया। और कल्चरल हेरिटेज पुरस्कार ये दिया गया किसके द्वारा? यूनेस्को के द्वारा। ये 2022 का सबसे सर्वोच्च अवार्ड होता है किसके द्वारा? तो यूनेस्को के द्वारा जो दिया जाता है। और उसके बाद अगर हम बात करें तो छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय, और ये वास्तु संग्रहालय कहां पर है? मुंबई में। और छत्रपति शिवाजी टर्मिनल की अगर हम बात करें तो वहीं पर एक रेलवे स्टेशन है और उस रेलवे स्टेशन का नाम भी है छत्रपति शिवाजी टर्मिनल। और इस रेलवे स्टेशन को खुद ये भारत का पहला ऐसा रेलवे स्टेशन है जिसको यूनेस्को के सूची में शामिल किया गया। और यूनेस्को के सूची में शामिल होने वाला ये पहला रेलवे स्टेशन है जिसे मुंबई सीएसटी के नाम से जाने जाते हैं, मुंबई सेंट्रल। मतलब सीधी सी बात है, 1945 के बाद ये मैंने आपको पूरा लिस्ट बताया, इसको आप जरूर लिखिएगा। और वाइकला एक और रेलवे स्टेशन है, एक तो ये म्यूजियम हो गया और दूसरा रेलवे स्टेशन है वाइकला है। वाइकला का आपने नाम सुना होगा और ये भी कहां पर है? मुंबई में। और इन दोनों को अभी कल्चरल हेरिटेज पुरस्कार दिया गया, तो ये बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे की ओर बढ़े। अगला आपसे बोला गया कि बताइए अभी हाल ही में कौन सा शहर 59th नंबर का एशियन पैसिफिक, ध्यान से सुनेगा, एशियन पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन, या इसी को बोला जाता है एबीयू, जब हम ब्रॉडकास्टिंग यूनियन की बात करते हैं तो फिफ्टी नाइन्थ नंबर का एशियन पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन और एबीयू, और एबीयू की अगर हम महासभा की बात करें 2022 में, तो एबीयू की 2022 के ये महासभा का आयोजन कहाँ किया जा रहा? तो मैं आपको बता दूं कि महासभा का जो आयोजन किया जा रहा एबीयू का, ये किया जा रहा भाई साहब कहाँ? तो न्यू दिल्ली में, और दिल्ली में ही इसका आयोजन किया जा रहा। और इसमें अलग अलग देश आते हैं, जिसमें यहाँ पर यह बताया गया कि मीडिया का रोल जो था वो क्राइसिस के समय कैसा था। मीडिया का media role, media role in Covid crisis, media role in Covid crisis, तो उस जगह पर इनका रोल कोल कैसा था, इसके ऊपर ये पूरी तरह से लिखा गया था। और कहां पर इसका आयोजन हो रहा? दिल्ली में। तो दिल्ली हमारा क्यों इतना ज्यादा चर्चे में? एक तो हमारे देश की राजधानी है, और हमारे देश की राजधानी 1912 में इसको शिफ्ट किया गया था, ठीक है, देश की राजधानी नई दिल्ली। और नई दिल्ली की जब हम बात करते हैं तो यहीं पर 2023 का, 2023 का जो हमारा जी ट्वेंटी सम्मेलन है, ये कहां पर आयोजन किया जाएगा? न्यू दिल्ली में। तो दिल्ली में ही जी ट्वेंटी सम्मेलन का 2023 में इसका आयोजन किया जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा, अलग-अलग जगह पर इसका पूरी तरह से आयोजन किया जा रहा है। क्लियर है सबको? सेशन को सभी लोग एक बार जरूर लाइक करते जाइएगा। तो सीधी सी बीजिंग कहाँ की राजधानी है भाई साहब? तो बीजिंग जो है चाइना की राजधानी। जापान की राजधानी कहाँ पर है? टोक्यो के, ठीक है। और थाईलैंड की राजधानी कहाँ पर है? बैंकॉक। तो थाईलैंड की जब हम बात करते हैं तो इसकी राजधानी कहाँ पर है? बैंकॉक। तो इन सभी चीजों को एक बार नोट आप जरूर करते जाएगा, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, जो चीज आप पढ़ रहे हो ना उसका पूरा रिसर्च होना चाहिए। और मीडिया क्राइसिस सम्मेलन में हम लोग बोलते हैं fourth pillar of democracy, Bharat का इसे चौथा स्तंभ बोला जाता है। तो आपसे पेपर में बहुत बार पूछा जाता है कि भारत का चौथा स्तंभ हम किसको बोलते हैं। भारत का चौथा पिलर जो होता है, और इसे चौथा पिलर बोला जाता है, हम लोग किसको बोलते हैं भाई साहब? तो ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट और फेमस है फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी। और फोर्थ पिलर जब हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो वो हमारा कौन सा है? तो उसको हम लोग बोलते हैं <clears throat> मीडिया को। तो जो मीडिया होता है दो तरीके का होता है, एक हमारे पास होता है प्रिंट मीडिया और एक होता है हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जब हम बात करते हैं, इन दोनों पर ये पूरा काम करता है। क्लियर है सबको? हाँ जी, सेशन को सभी लोग एक बार जरूर लाइक करते जाएगा, ठीक है। जितने भी लोग देख रहे हैं आप लोग एक बार नोट जरूर करते जाइएगा। और इसका आयोजन हम लोग लेके चलते हैं।
चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अगला हमसे यही है आपका saving the people media's role in time of crisis, और इसका आयोजन जो है 25 से 30 नवंबर के बीच में किया जा रहा है और अभी इसका आयोजन का अंत भी हो रहा है 25 से 30 नवंबर में। और सीधी सी बात है किसके द्वारा किया जा रहा है, तो प्रसार भारती का आपने नाम सुना होगा, तो प्रसार भारती है और डीडी दूरदर्शन जिसको आप बोलते हैं प्रसार भारती दूरदर्शन। और इसमें जो मेन हेड है इसमें कौन है, तो हमारे यहाँ के जो इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग है अनुराग सिंह ठाकुर। तो अनुराग सिंह ठाकुर जो है ये इनको आयोजन कर रहे हैं, ठीक है, इनका नाम जरूर याद रखिएगा। ये हमारे यहाँ के अभी सूचना एवं प्रसारण मंत्री, सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन है, अनुराग सिंह ठाकुर, ठीक है। चलिए <clears throat> अच्छे से सेशन को सभी लोग लाइक जरूर करते जाएगा, जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार सेशन को जरूर लाइक करें। क्लियर है सबको? हाँ जी। जब हम प्रसार भारती की बात करते हैं भाई साहब, शशि शंकर वामपति, शशि शंकर वामपति जो है प्रसार भारती के कौन है, हेड है। तो शशि शंकर की अगर हम बात करें तो ये कौन है, शशि शंकर वामपति। और ये वामपति कौन है, तो ये भाई साहब प्रसार भारती के हेड है। हमारे देश में इसकी स्थापना कब होती है, 1927 को। 1927 को प्रसार भारती की स्थापना होती है, जो ऑल इंडिया के नाम से ये जाना जाता है दूरदर्शन। और उसके बाद जो भी चीजें हमारे देश में होती है वो सारे सबसे पहले यहीं पर आयोजन किया जाता है। चलिए अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं और बोला गया दुनिया का पहला नेजल, नेजल कोविड वैक्सीन किस कंपनी के द्वारा विकसित किया गया। और ये जानकर आपको आश्चर्य होगा कि भारत ने वाकई में <clears throat> एक रिकॉर्ड बना दिया है। और ये रिकॉर्ड आपके पास किसके लिए बना दिया गया है, तो वर्ल्ड का ये पहला, मतलब विश्व का ये पहला देश होगा जहां पर इस कंपनी को क्या किया गया है, नेजल कोरोना वायरस, मतलब जो नाकों के द्वारा, मतलब सीधी सी बात है इनहेलर के द्वारा जिसको आप बोल सकते हैं, हम बिना इंजेक्ट किए हुए हम कोरोना वायरस को खत्म कर सकते हैं। अब कितने लोग तो कोरोना तो भूल भी गए होंगे कि सर ऐसी भी कोई घटना घटी थी क्या। अब आप सोचो कि कोरोना की कैसी स्थिति थी कि लोगों ने पूरी तरह से लोगों को परेशान कर दिया था और इतनी भयंकर वो स्थिति थी, अगर उसको रिकवरी नहीं किया जाता तो कुछ भी हो सकता था। तो ये मैं जो आपको इतना बता रहा हूं इसको आप अपने दिमाग में अच्छे से रखिएगा कि दो हज़ार उन्नीस, 2019 से लेके पूरा 20 और फिर पूरा 21, लगभग दो साल तक कोरोना ने जो परेशान किया था, हाहाकार मचाया था, उसको अगर अभी भी अगर आप याद कर लो तो रोंगटे खड़े हो जाते थे, क्या हम नॉर्मल लाइफ में आए कि नहीं आए। तो मैं आपको बता दूं दुनिया का पहला नेजल कोविड वैक्सीन किस कंपनी के द्वारा विकसित किया गया है, तो वो कंपनी है भारत बायोटेक।
और भारत बायोटेक हमारे यहाँ की कंपनी है जो ऑलरेडी कोरोना वैक्सीन कौन सा बनाई, कोवैक्सीन। कोवैक्सीन का आपने नाम सुना होगा। तो ये कोवैक्सीन जो बनाया गया था ये किसके द्वारा बनाया गया, तो भारत बायोटेक के द्वारा ही बनाया गया। और फाइजर, ये फाइजर हो गया, जॉनसन एंड जॉनसन, ये सारे कहाँ के हैं, अमेरिकन कंपनी है। और हमारे यहाँ की दो कंपनी थी, एक कोविशील्ड बना था, एक कोविशील्ड बनाया गया था serum institute of India, serum institute of India जिसका मुख्यालय कहाँ पर है, पुणे में। और पुणे में इसका मुख्यालय आपने नाम सुना होगा आदार पूनावाला। तो आदार पूनावाला जो है इसके हेड हुआ करते थे, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग बिल्कुल याद रखिएगा और अच्छे से इनके बारे में आपको पढ़ते जाना, ठीक है। अब हमसे ये पूछा जाता है कि बताइए आखिर ये कंपनी जो है इतना ज्यादा फेमस कब हुई थी। सबसे पहले ये बता दें कि भारत बायोटेक, तो जो हमारा भारत बायोटेक कंपनी ये एक्चुअल में कहाँ की कंपनी है, तो भारत में इसका हेडक्वार्टर अगर कोई पूछ लिया जाए तो इसका हेडक्वार्टर है हैदराबाद। तो हैदराबाद में इसका हेडक्वार्टर है। 1996 में, सोचो 1996 में इसकी स्थापना हुई थी। ऐसे कोई इसका नाम लोग नहीं जानते थे और अचानक कोरोना काल में ऐसी घटना घटी कि सब इसके नाम जानने लगे। और ठीक है, ये कब इसकी स्थापना होती है, उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापना होती है। और कृष्णा इला, कृष्णा इला जो है, कृष्णा इला ये इसके फाउंडर है और एक प्राइवेट कंपनी है, ऐसा नहीं कि मतलब कोई सरकारी गवर्नमेंट के अंडर में काम करती है। तो भारत बायोटेक जो है ये प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है और इसको अभी दुनिया का पहला नेजल कोविड वैक्सीन कंपनी के द्वारा विकसित किया गया और इनको प्रमोशन भी दे दिया गया, परमिट भी कर दिया गया नेजल कोरोना वायरस को देने के लिए, ठीक है। क्लियर है सबको? तो ये भी एक न्यूज हमारे लिए सबसे बेहतरीन माना जाता है। क्लियर है सबको? सेशन को जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार लाइक जरूर करते जाइएगा। और ये आपसे पूछा जाएगा कि बताइए भारत की वह विश्व की वह पहली कंपनी कौन सी है जिसको नेजल कोरोना वायरस का, इसलिए बोलेगा world first insta nasal vaccine approval. तो दुनिया की ये पहली कंपनी जिसको अप्रूवल दे दिया गया नेजल कोरोना वायरस का। तो आपसे अगर पूछा जाए कि भाई साहब कि कोरोना का पहला केस जो है वुहान शहर में कहां पर, चाइना के वुहान में आया था। चाइना के वुहान में ये सबसे पहला कोरोना वायरस का केस आया था। और कोरोना वायरस का केस जो है इतना भयावह था कि लोग सपने में भी याद नहीं करना चाहता है, क्योंकि भारत में जो पहला केस है ये कहां से आया था, केरल से आया था। तो भारत में अगर पूछ लिया जाए भारत का पहला केस कहां से आया था, तो ये केरल से आया था, इंडिया में। तो कोरोना के ऊपर अगर फैक्ट पढ़ो तो इतने फैक्ट हैं कि आपके इतिहास बन चुके हैं और यही इतिहास पर तो हम जिए जा रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे की ओर बढ़े। तो अगला जो हमारे पास आपसे पूछा गया है।
एक और एक और ज़बरदस्त आपके पास बोला गया कि किस कंपनी ने श्रीहरिकोटा में भारत का पहला निजी रॉकेट लॉन्च पैड लॉन्च किया है। सबसे पहले मैं बता दूँ कि तेलंगाना, ये सबसे पहले है कहाँ की कंपनी? तो तेलंगाना की। और तेलंगाना की राजधानी कहाँ पर है भाई साहब? तो हैदराबाद। अब अगर हम बात करें यहाँ पर कि यहाँ के कौन है सीएम, तो वहाँ पर यहाँ के सीएम है के चंद्रशेखर राव। तो के चंद्रशेखर राव जो हैं ये इसके चेयरमैन, मैंने वहाँ के कौन है? तो सीएम है। तो तेलंगाना हैदराबाद इसकी राजधानी है। और अगर हम बात करें श्रीहरिकोटा का, तो श्रीहरिकोटा में भारत का पहला ये ऐसा होगा जो निजी रॉकेट अपना खुद का लॉन्च पैड लेके आया। तो ये भारत का पहला ये कंपनी है जिसने लॉन्च पैड लेके आया, वो हमारा है sky route aerospace limited. Sky route aerospace limited, यानी सीधी सी बात है, इंडिया ने इस मिशन के तहत सबको परमिशन दे दिया है कि आप अपने अपने क्या लॉन्च कर सकते हैं, अपना मिसाइल भी लॉन्च कर सकते हैं। और पहले ये सारे जो लॉन्च पैड थे ये किसके पास थे? इसरो के पास थे। और इसरो की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। और आपने विक्रम साराभाई का नाम सुना होगा, 1969 में इसरो की स्थापना होती है, जिसका मुख्यालय कहां पर है? बेंगलुरु में। और बेंगलुरु में इसका मुख्यालय है। और एस सोमनाथ, एस सोमनाथ जी कौन है? अब इसके डायरेक्टर हैं, किसके? इसरो के। तो इसरो के जो डायरेक्टर हैं एस सोमनाथ, ये सारी चीजें अभी केवल किसके पास थी? तो मैं आपको बता दूँ, ये पूरी तरह से ये किनके पास हुआ करती थी? तो ये जो हुआ करती थी अभी तक ये केवल <clears throat> मतलब इसरो के पास हुआ करता था। और इसरो अब एक तरह से प्राइवेट स्काई रूट को दे दिया, जिसने अपनी पहली मिसाइल लॉन्च किया है। तो बताइए उसका पहली मिसाइल कौन सा है? विक्रम। आपने खूब पढ़ा होगा कि विक्रम जो सैटेलाइट है ये पहला है विक्रम सैटेलाइट जिसने यहां पर लॉन्च किया गया था। किसके द्वारा? तो स्काई रूट के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था। तो ध्यान से सुनेगा, इसरो हो गया, उसके बाद हमारे पास तेलंगाना हैदराबाद इसकी राजधानी है। उसके बाद हम बात करते हैं के चंद्रशेखर राव कौन है, इसके हेड है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि स्काई रूट जो एरोस्पेस है लिमिटेड, ये कहां से ओपन किया गया? श्रीहरिकोटा। यहां पर प्रक्षेपण किया जाता है और ये है कहां पर? तो तेलंगाना में। तो इसरो के बारे में बिल्कुल आप याद रखिएगा, क्योंकि इसरो ही एक ऐसा है जो दुनिया का पहला ऐसा मतलब कि संस्थान है जिसने एक बार में, एक बार में क्या किया था? सफल परीक्षण किया था। किसका? मंगलयान का। तो आपसे ये जरूर पूछा जाएगा कि मंगलयान जो है ये बहुत बड़ा मिसाइल का ये ओपन किया गया था, जिसे 2014-15 में लॉन्च किया गया था, और ये आपको पता होना चाहिए। क्लियर है सबको? हाँ जी, कोई दिक्कत?
हाँ पहले के सिवन थे, डॉक्टर के सिवन पहले थे, अब जो है एस सोमनाथ है। तो ये बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा। उसी तरह अगर देखा जाए तो यही यहाँ एस सोमनाथ, यही एस सोमनाथ हैं जिन्होंने पूरी तरह से इनको एक बहुत बड़ा इनका ये दिया गया और ये जबरदस्त इन्होंने खुद का मतलब ये बनाया और पहला सैटेलाइट जो लॉन्च किया था इसका नाम रखा गया था विक्रम। और स्काई रूट को एक तरह से बोला जाता है कि प्रारंभ, मतलब ये बोला जाता है कि ये जो है भाई साहब ये प्रारंभ है, मतलब सीधी सी बात है। इन्होंने बोला कि अभी तो हमने प्रारंभ किया है और ये प्रारंभ है हमारा, अभी तो बहुत दूर जाना है। ये वाकई में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है कि किसी ने खुद का अपना लॉन्च पैड बनाया और लॉन्च पैड बनाने के बाद यहाँ पर प्रक्षेपण को, मिसाइल को लॉन्च कर दिया और यहीं पर ये लॉन्च किया गया था श्रीहरिकोटा से। उसके बाद हमारा एक और डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन है, वो कौन है? डीआरडीओ। आपने इसका भी नाम सुना होगा, डिफेंस डिफेंस रिसर्च, जो डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ये भी आपके लिए सबसे ज्यादा फेमस है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। और इसके जो अगर हेड की अगर हम बात करें तो इसके हेड भी मतलब इसका हेड क्वार्टर कहां पर है भाई साहब? तो दिल्ली में इसका हेड क्वार्टर है। दिल्ली में क्या इसका हेड क्वार्टर है। और आपने जी सतीश रेड्डी जी का आपने नाम सुना होगा, तो जी सतीश रेड्डी ये कौन थे? इनके चेयरमैन थे जी सतीश रेड्डी, इनके डायरेक्टर हुआ करते थे। तो बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा डीआरडीओ और इसरो दो हमारे यहाँ की ऐसी मिसाइलें हैं जो सबसे ज्यादा यहाँ पर प्रक्षेपण किया जाता है। तो याद रखिएगा श्रीहरिकोटा में ये सबसे ज्यादा फेमस है। अगला हम बात करते हैं दुनिया का सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी मौना लोआ। भाई साहब ये बहुत खतरनाक है मौना लोआ। और मौना लोआ जो है संयुक्त राज्य अमेरिका के किस राज्य में है? तो मैं आपको बता दूं कि सबसे बड़ी अगर एक्टिव वोल्केनो की बात करें तो ये सबसे बड़ा अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक्टिव वोल्केनो है। और ये कहां पर ये एक्टिव वोल्केनो है? तो मौना लोआ। और मौना लोआ जो एक्टिव वोल्केनो है ये अमेरिका की एक्टिव वोल्केनो है, ठीक है, अमेरिका की ये एक्टिव वोल्केनो है जो सबसे ज्यादा फेमस है। क्लियर है सबको? सभी लोग एक बार सेशन को लाइक जरूर करते जाएगा, जितने भी लोग देख रहे हैं ना, हाँ जी, सभी लोग एक बार सेशन को लाइक करते जाएगा। और ये भी अभी मैं आपको इसके बारे में भी रिसर्च बता दूंगा कि आखिर देखा जाए तो वोल्केनो के मामले में जो अमेरिका भी सबसे ज्यादा फेमस है हवाई। और ये आपके पास देखा जाए तो ये कहां पर है मौना लोआ, तो ये हवाई का आपने नाम सुना होगा। और हवाई ये कहां पर है? यूएसए में। तो यूएसए की एक जगह है जिसका नाम है हवाई, याद रखिएगा बहुत फेमस है और ये सबसे सक्रिय ज्वालामुखी माना जाता है हवाई का।
और हवाई जो है ये कहाँ पर है? यूएसए में। और ये इतना एक्टिव वॉल्केनो है कि अगर इसे नहीं रोका गया तो समझिए एक बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है अगर इसे नहीं रोका गया। हाँ जी, सभी के आंसर बिल्कुल करेक्ट हैं और मुझे पता है सभी लोगों के आंसर सौ प्रतिशत करेक्ट जा रहा, बहुत शानदार। और ये बोला जाता है कि अगर एक तरह से देखा जाए तो अमेरिका के अगर देखा जाए कि एक्टिव वॉल्केनो में अगर इसे नहीं रोका गया तो ये कुछ भी कर सकता है। वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट वॉल्केनो है, जो लावा लगभग बोला था पांच माइल, लगभग आठ किलोमीटर का इसका लावा है। मतलब सीधी सी बात है, आठ किलोमीटर का अगर देखा जाए इसका जो लावा है ये आठ किलोमीटर का लावा है जिसकी आग की लपटें हैं। और एक्टिव वॉल्केनो कहां से, ये लगभग 1984 से ही पूरी तरह से धूम मचा के रखा, उन्नीस सौ चौरासी से ही धूम मचा के रखा। तो यूएसए की जब हम बात करते हैं तो याद रखिएगा वहां के जो अभी प्रेसिडेंट बने, तो प्रेसिडेंट वहां के कौन बनी है? जॉय बाइडन। तो जॉय बाइडन जी जो हैं ये यहाँ के कौन है? प्रेसिडेंट है। और देखा जाए तो यूएस के प्रेसिडेंट जॉय बाइडन है और वाइस प्रेसिडेंट पहली महिला जो बनी है, वाइस प्रेसिडेंट फर्स्ट लेडी जो बनी है वो है कमला हैरिस। और कमला हैरिस जो है ये पहली वहां की बनी है कौन? वाइस प्रेसिडेंट ये बनी है कमला हैरिस। तो याद रखिएगा हवाई जो है ये सबसे बड़ा जाना माना है और ये लावा लगभग आठ किलोमीटर के रेंज में ये फैला हुआ है, एट किलोमीटर में ये पूरा लावा फैला हुआ है। तो बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा एक्टिव वोल्केनो में सबसे ज्यादा चर्चे में यही है और आपसे पूछा भी जाएगा, ठीक है। मोना लोआ, मोना लोआ बोलते हैं और बोला था कि सबसे लॉन्गेस्ट बोला जाता है कि उन्नीस सौ चौरासी से यहाँ पर हवाई में इरप्शन हुआ था फर्स्ट टाइम। फर्स्ट टाइम देखा जाए उन्नीस सौ चौरासी में यहाँ पर ज्वालामुखी फटा था और उस ज्वालामुखी के फटने के बाद उन्नीस सौ चौरासी के बाद से यहाँ पर कोई बदलाव नहीं हुआ और अभी भी ये ज्वालामुखी सबसे ज्यादा एक्टिव माना जाता है। चलिए अगला हम बात करते हैं गणतंत्र दिवस के समारोह के लिए किस के लिए भारत सरकार द्वारा किस देश के राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में बुलाने की घोषणा की गई है। तो बताइए कहाँ के राष्ट्रपति जो है भारत में आएंगे मुख्य अतिथि के रूप में। हाँ जी बताइए, ये भी आपका सबसे बेस्ट न्यूज है जो अभी आने वाले हैं, तो ये कहाँ के राष्ट्रपति आएंगे? इजिप्ट के। और इजिप्ट का तो आपने नाम सुना ही होगा, तो इजिप्ट के राष्ट्रपति हैं जो यहाँ पर आएंगे आपको <clears throat> लेंगे, ठीक है। इजिप्ट, तो इजिप्ट का नाम बिल्कुल याद रखिएगा, इजिप्ट, ठीक है, जिसको हम लोग हिंदी में मिस्र बोलते हैं और मिस्र जिसको हम लोग इसका याद रखेगा, ठीक है, काहिरा। मिस्र की राजधानी कहां पर है? काहिरा। और यही इजिप्ट की राजधानी भी है काहिरा, तो काहिरा का भी नाम आप याद रखिएगा, ठीक है। अब्दुल अल सीसी, अब्दुल फतेह इनका नाम है, अब्दुल फतेह अल सीसी।
अब्दुल फतेह अल सीसी जो हैं ये इसके कौन है, हेड है, अब्दुल फतेह अल सीसी। तो ये इंडिया के 26वें जो आने वाले हैं, और हमारा भी किस नंबर का मनाएगा तो याद रखेगा सेवेंटी फिफ्थ नंबर का हम लोग गणतंत्र दिवस मना रहे हैं, इतना ध्यान रखना। सेवेंटी फिफ्थ नंबर का हम लोग क्या मना रहे हैं, गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। तो रिपब्लिक डे, और रिपब्लिक डे हम किससे मना रहे हैं, तो हमारे यहाँ संविधान लागू किया गया था 26 जनवरी, याद रखिएगा 26 जनवरी 1950 को भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र देश बना था, और इसी दिन से हम लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक है। ये बिल्कुल आप लोग याद <coughs> रखिएगा। अब्दुल फतेह अल सीसी जो है ये इसके कौन है, वहां के प्रेसिडेंट है, और इन्हीं को चीफ गेस्ट के रूप में बुलाया। और साथ में देखा जाए तो जी ट्वेंटी के जो सदस्य देश हैं वो भी यहाँ पर आएंगे, ठीक है। क्लियर है सबको? हाँ जी, अलग अलग करके आप लोग अच्छे से सेशन को लाइक भी करते जाइएगा, एक एक करके मैं आपको हर चीज बताते चला जाऊंगा, ठीक है। तो अब सबसे पहले हम बात करते हैं, सबसे पहला कि अभी हाल ही में एक और न्यूज सबसे ज्यादा चर्चे में है, एक हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट। अभी हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट लाया गया, ध्यान से सुनिएगा। हर घर, हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट, हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट। और हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट जो है ये शुरुआत किया गया राजगीर से। और राजगीर की जब हम बात करते हैं ये कहाँ पर है, तो आपको ही पता होगा कि राजगीर नालंदा का आपने नाम सुना होगा, नालंदा, वहीं पर राजगीर है। और राजगीर से ही इसकी शुरुआत किया गया है कहाँ पर। और नालंदा की जब बात होती है हम बात किसकी कर रहे हैं, बिहार। तो बिहार सरकार क्या करेगी, हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया। और नल के माध्यम से, जैसे हर घर नल योजना चला है तो नल के माध्यम से सभी के पास गंगा जल पहुंचाया जाएगा, ठीक है। और गंगा जल का महत्व तो आपको पता ही है। तो राजगीर यहाँ पर वाटर को स्टोर किया जाएगा और जल जीवन जो हरियाली मिशन जो चल रहा है बिहार में, और उसी को मानसून के तहत यहाँ पर लाया जाएगा। तो आपसे पूछा जाएगा कि हर घर गंगा जल जो है कहाँ पर लॉन्च किया गया, बिहार में। और बिहार की राजधानी कहाँ पर है, पाटलिपुत्रा। इसको नॉलेज का एपी सेंटर बोला जाता है। बिहार को नॉलेज का एपी सेंटर बोला जाता है, एपी सेंटर ऑफ नॉलेज, ज्ञान का जो केंद्र बोलते हैं ना, एपी सेंटर ऑफ नॉलेज।
तो सीधी सी बात है, नॉलेज एपी सेंटर के रूप में हम लोग जानते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा वाईफाई वाईफाई जोन जो बनाया गया वो भी पटना में ही बनाया गया। सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा वाईफाई जोन कहाँ बना है? और ये भी पटना में ही बना, सबसे बड़ा वाईफाई जोन, ये याद रखिए। और नालंदा यूनिवर्सिटी जो ज्ञान का केंद्र कहा जाता है वो कौन है? और डॉल्फिन सेंचुरी, आपने नाम सुना होगा कि डॉल्फिन सेंचुरी बनाया गया। और डॉल्फिन सेंचुरी कहाँ बनाया गया है? ये बनाया गया भागलपुर में। तो डॉल्फिन सेंचुरी जहां पर उनको संरक्षण दिया जा सके, ये कहाँ बनाया गया? भागलपुर में। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना। बोलेगा भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनने वाली है? तो ये पहली बार जो बनी है, हमने कल भी बताया था, इनका नाम क्या? पीटी उषा। और पीटी उषा को बनाया गया भारत का पहला महिला अध्यक्ष के रूप में बनाया गया है। तो इनके नाम को जरूर आप लोग याद रखिएगा। सेशन को सभी लोग एक बार लाइक करते जाएगा, जितने भी लोग देख रहे हैं, जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार सभी लोग सेशन को जरूर लाइक करें। और हमने बोला कि पीटी उषा को अभी किसका बनाया गया है कि इंडियन ओलंपिक कमेटी। तो इंडियन ओलंपिक कमेटी की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में बनने वाली ये पहली भारतीय हो गए, जिनको पीलू बारकंडी परविल टेका उषा के नाम से जाना जाता है। और ये स्प्रिंटर थी, रनर थी, धावक थी, इसको उड़न पड़ी के नाम से जाना जाता था। हमने बोला था इसका नाम दूसरा क्या था? उड़न पड़ी। तो उड़न पड़ी के नाम से भी इनको जाने जाते थे। आपसे इसका स्टोरी भी पांचवी छठी क्लास में पढ़िएगा, उनकी बुक में भी ये स्टोरी रखा गया। पीलू बार कंडिल परविल टेका उषा, ये बहुत फेमस नाम है, जिनके लिए सबसे ज्यादा ये चर्चे में। भारत में किस देश के शीर्ष पर्यटन बाजार में के रूप में बढ़त बनाए, किस देश के अगेंस्ट में? तो मालदीव से बेहतर पर्यटन बनाया किसने? भारत ने। और उसके बाद अभी भारत का पर्यटन में सबसे टॉप नंबर पर रैंक रखा गया है, और इसीलिए हमने इसके बेस पर लेके चले। ठीक है, क्लियर है। अगला हमसे पूछा गया, फटाफट बताते जाएगा रैपिड फायर राउंड में। अभी पूर्णिमा देवी बर्मन, भारत के संयुक्त राष्ट्र का सर्वोच्च जो सम्मान होता है चैंपियन ऑफ अर्थ, इनको जो सम्मान दिया गया है इनका नाम है चैंपियन ऑफ अर्थ। और चैंपियन ऑफ अर्थ का सम्मान किसके द्वारा दिया गया है? तो यूनेस्को के द्वारा दिया गया है, सॉरी ये दिया गया है आपका पर्यावरण के द्वारा। और चैंपियन ऑफ अर्थ इससे पहले किसको दिया गया? भारत के प्रधानमंत्री मतलब नरेंद्र मोदी जी को भी दिए गए थे। नरेंद्र मोदी जी को भी दिया गया था चैंपियन ऑफ अर्थ का। तो ये बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा। किनको दिया गया? पूर्णिमा देवी बर्मन को चैंपियन ऑफ अर्थ दिया गया। उसके बाद पूछा गया बताइए इफी, मतलब इफी 2022 में पर्सनालिटी ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसको दिया गया? तो ये पर्सनालिटी ऑफ द ईयर का पुरस्कार दिया गया है चिरंजीवी को दिया गया। और इन्हीं के द्वारा जो है पूरा अभी होस्ट भी किया जा रहा प्रोग्राम चिरंजीवी को। अगला बोला गया, बताइए हाल ही में कजाकिस्तान राष्ट्रपति के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? कस्यम जोमाट कस्यम जोमाट टोकायोव, कस्यम जोमाट टोकायोव को दिया गया। चलिए सभी लोग अब फटाफट आंसर देते जाइएगा। किस देश के साथ सांसद ने, किस देश की सांसद ने भारत के साथ मुफ्त व्यापार समझौते पर मतलब पारित किया गया? बताइए किस देश के सांसद में भारत के साथ समझौते पर जो है ये साइन किया गया? तो बताइए कौन सा देश है? वो है भाई साहब ऑस्ट्रेलिया। बिल्कुल सबके करेक्ट आंसर आ रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया जो है ये बिल्कुल सौ प्रतिशत करेक्ट आंसर है और यहीं पर सांसद के लोगों ने यहाँ पर साइन किया। चलिए रैपिड फायर, भारतीय सेना द्वारा एकीकृत अग्नि शक्ति जो अभ्यास चल रहा शत्रुनाश, अभी हाल ही में ये शत्रुनाश जो अभ्यास चला, युद्ध अभ्यास, ये कहां पर किया गया? तो शत्रुनाश जो अभ्यास किया गया भाई साहब ये राजस्थान में किया गया। याद रखिएगा राजस्थान और उत्तराखंड दोनों में अंतर है। राजस्थान में शत्रुनाश का किया गया और युद्ध अभ्यास कहाँ किया गया है? तो जब भी आपसे पूछा जाए कि युद्ध अभ्यास किसके द्वारा किया गया, तो युद्ध अभ्यास किया गया है भारत और यूएसए के बीच में, और ये कहाँ किया गया है? तो उत्तराखंड में किया गया, भारत और इसके बीच में। ठीक है, अगला हमसे पूछा गया कि किस फोरम ने गरीब देशों का समर्थन करने के लिए नुकसान और क्षति लॉन्च किया गया? किस देश की फोरम ने नुकसान और क्षति लॉन्च किया है? तो कोप 27 सीओपी। अभी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी, इसका आयोजन भी कहां पर हो रहा है? इजिप्ट में। इजिप्ट का नाम याद रखना है, इजिप्ट में ही आयोजन हो रहा है और इजिप्ट के प्रेसिडेंट भी भारत आ रहे हैं। इजिप्ट के ही प्रेसिडेंट भारत चीफ गेस्ट बन के आ रहे हैं, मुख्य अतिथि। और मुख्य अतिथि के रूप में कौन आ रहे हैं? तो यहाँ पर इनके प्रेसिडेंट ने कहा कि इजिप्ट के, यानी इजिप्ट को हिंदी में हम लोग बोलते हैं मिस्र बोलते हैं, और मिस्र के प्रेसिडेंट का नाम है अब्दुल फतेह अल सिसी, जिनका नाम है अब्दुल फतेह फतेह अल सिसी, याद रखिएगा अब्दुल फतेह अल सिसी इनका नाम, अब्दुल फतेह अल सिसी। तो कोप 27 की बात करते हैं जो आया था। बोला गया बताइए किस टाइगर रिजर्व ने कोयम्बटूर में जम्बो जम्बो ट्रेल्स का नाम लिया? Annamalai tiger reserve jumbo trail के लिए। बोला कौन सी कंट्री ने अभी 21 नवंबर को कंट्री का करंट वोटिंग एज घटाकर 18 वर्ष को डिस्क्रिमिनेटरी बना दिया? बोला गया 18 साल जो है ये भेदभाव पूर्ण है, तो 18 साल ये भेदभाव पूर्ण है, ये घोषित किया गया और बोला गया कि भेदभाव पूर्ण की जब हम बात करते हैं तो उसके बाद इन्होंने बोला कि अब क्या होगा, तो भेदभाव पूर्ण के साथ साथ तो अब इसकी एज जो है अब कितनी रखी जाएगी? 16 साल रखी जाएगी, 16 ईयर। और इसे किसका रखा जाएगा? न्यूजीलैंड का। तो न्यूजीलैंड के बारे में बिल्कुल आप याद रखिएगा। बोलेगा वर्ल्ड फिशरी डे हम लोग कब मनाते हैं, ये भी याद रखिएगा। वर्ल्ड फिशरी डे हम लोग 21 नवंबर को हर साल मनाते हैं, ठीक है। वर्ल्ड फिशरी डे जो प्रोटेक्शन मछली का जो उत्पादन होता है उसके लिए हम लोग मनाते हैं वर्ल्ड फिशरी डे, ठीक है। क्लियर है सबको? हाँ जी। कनाडा नहीं है ये, न्यूजीलैंड है। न्यूजीलैंड आप याद रखिएगा। और न्यूजीलैंड ही है जहां पर अभी हमारा आ, क्या हो रहा, क्रिकेट का आयोजन किया जा रहा। चलिए बैंकों की जो है बढ़ाकर एज कितनी कर दी है, बैंकों की एज बढ़ाकर बताइए कितनी कर दिए गए, तो पांच साल से बढ़ाकर कितना कर दिया गया, दस साल। तो दस साल कर दिया गया भारत ने, सरकार ने सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की सीईओ के और एमडी का अधिकतम कार्यकाल कितने साल कर दिया गया, दस साल कर दिया गया, ठीक है। चलिए अगली की ओर बढ़ते हैं। धर्मशाला के थेकचोई चोलिंग में अभी जो गांधी मंडेला पुरस्कार दिया गया वो किन को दिया गया, तो गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 का दलाई लामा को दिया गया, ठीक है, दलाई लामा। उसके भारत ने किस देश में, किस देश से एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का वैश्विक साझेदारी की अध्यक्षता की है, तो मैं आपको बता दूं एआई की साझेदारी किसके द्वारा किया गया है, तो ये याद रखिएगा फ्रांस के द्वारा। फ्रांस के साथ मिलकर ये काम कर रहा है। नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स में इंडिया का रैंक कितना भाई साहब, 61 नंबर पर इंडिया का रैंक है नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स में। उसके बाद बोला गया बताइए अभी हाल ही में किसको बनाया गया भारत के चुनाव आयोग के रूप में, किसे नियुक्त किया गया, तो भारत के चुनाव आयोग के रूप में किसे नियुक्त किया गया, अरुण गोयल। और अरुण गोयल की जब हम बात करते हैं तो याद रखिएगा अरुण गोयल को बनाया गया है मुख्य चुनाव आयुक्त, ये चुनाव आयुक्त बनाया गया। और मुख्य चुनाव आयुक्त अभी कौन है भाई साहब, तो ये राजीव कुमार है मुख्य चुनाव आयुक्त, चीफ इलेक्शन कमिश्नर। और आपसे पूछा जाए कि अभी वोटिंग के लिए बताइए आइकन, नेशनल आइकन किसको घोषित किया गया है, तो national icon of election commissioner, election national icon, राष्ट्रीय आइकन जो है घोषित किया गया किनको, तो एक व्यक्ति बहुत फेमस है और उनका नाम क्या है भाई साहब, पंकज त्रिपाठी। और पंकज त्रिपाठी को घोषित किया गया, पंकज त्रिपाठी। और पंकज त्रिपाठी जो है इनको नेशनल आइकन घोषित किया गया वोटिंग का, ठीक है। उसके बाद अभी हाल ही में the world and family history नामक बुक लिखी गई है, वो किसके द्वारा लिखी गई है, साइमन बेग के द्वारा लिखी गई है। और उसके बाद आपने सुना होगा रिवॉल्यूशन 2020, उसके बाद रिवॉल्यूशन, रिवॉल्यूशन 2020 जो बुक लिखी गई चेतन भगत के द्वारा बुक लिखा गया। और उसके बाद चेतन भगत के द्वारा जो है रिवॉल्यूशन 2020 बुक लिखी गई थी, सबसे ज्यादा फेमस आपका ये बुक था। उसके बाद हाफ गर्लफ्रेंड का नाम सुना होगा, हाफ गर्लफ्रेंड, हाफ गर्लफ्रेंड भी किसकी बुक लिखी गई है, तो ये इसी के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। हाफ गर्लफ्रेंड ये बहुत फेमस बुक थी और ये भी बहुत ज्यादा चर्चे में रहा था, किसके द्वारा, तो चेतन भगत के द्वारा ही बुक लिखी गई थी। रस्किन बॉन्ड तो सबसे ज्यादा फेमस है इसके लिए।
और वर्ल्ड टॉयलेट डे हम लोग कब मनाते हैं? शौचालय दिवस 19 नवंबर को मनाते हैं और 19 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय मेंस डे के रूप में मनाते हैं। इंटरनेशनल इंटरनेशनल मेंस डे के रूप में हम लोग मनाते हैं। इंटरनेशनल मेंस अंतर्राष्ट्रीय मेंस डे के रूप में हम लोग इसे मनाते हैं, ठीक है? क्लियर है सबको? वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे हम लोग कब मनाते हैं? बीस नवंबर को हर साल हम लोग वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे के रूप में हम लोग मनाते हैं। और ये उन्नीस नवंबर को हम लोग मनाते हैं, ठीक है, इसके रूप में मनाते हैं। चलिए, क्लियर है सबको? देखिए, बहुत सारी चीजें मैं डेली रैपिड फायर इसलिए करा देता हूं ताकि चीजें आपको क्लियर हो जाए। जैसे कंप्यूटर अवेयरनेस आपका रोज लग रहा, हाँ जी, आज का सेशन कैसा रहा बिल्कुल सभी लोग बताइएगा। और जो लोग रेगुलर देख रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है कि आप लोग डेली कम से कम क्लास को छोड़ते नहीं है, रोज आप लोग देखते हैं। तो आप लोग एक बार सेशन को सभी लोग एक बार जरूर लाइक करते जाइएगा। तो ये जो मैंने बोला कि जनरल अवेयरनेस आपके कंप्यूटर की डेली क्लासेस शाम में छह बजे होती है, तो छह बजे जो आपका कंप्यूटर की क्लासेस हैं उसके लिए बिल्कुल आप लोग तैयार रहेगा। छह बजे आपकी कंप्यूटर की क्लासेस डेली रहती है तो बिल्कुल आप उसके लिए तैयार है। सामान्य प्रबंधन आपका आठ बजे आज पक्का होगा, आज की क्लासेस आपकी बिल्कुल लगेंगी, उसके लिए भी तैयार रहेगा। हो सकता है कि हम अभी नौ बजे आपको नौ से दस में मैं रीजनिंग लेके आ जाऊं, तो रीजनिंग की क्लास भी आपका नौ से दस हो सकता है आपका स्टार्ट हो जाए, मतलब आपका शेड्यूल बन जाएगा और आज से ही हम लोग लेके चलेंगे। क्लियर है सबको? और इसी के बेस पर हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। हिंदी हमारा ऑलरेडी क्लासेस चल रहे हैं, क्लियर है सबको? हाँ जी, कैसा सेशन रहा? अच्छे सेशन है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सबको। भावना जी, सोनी सिंह जी, करिश्मा जी, पूजा जी, अविनाश जी, चलिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह ढेर सारा प्यार देते रहिए और जिस तरह से आप लोग जुड़े हैं Mind4 Academy के चैनल से, चाहे वो एप्लीकेशन हो, चाहे वो आपका हमारा ऑनलाइन ये हमारे यूट्यूब चैनल हो या आपके टेलीग्राम चैनल हो, इन सभी पे आप जुड़े रहिए, क्योंकि बहुत जल्द बहुत सारी चीजों पर काम होना शुरू हो चुका है। और ये फायदा अंतिम छोर पर बैठे व्यक्ति जो है वहां तक पहुंचाना। देखो क्या होता है कि जो अच्छे होते हैं उनके लिए तो सब करते, लेकिन जो हमारे लिए मतलब जो नहीं पहुंच पा रहे हैं उनके लिए हमें क्या बेहतर करना है, उससे बेहतर और क्या हो सकता है, ठीक है। तो इसीलिए बहुत जल्द हम लोग एक बहुत सारे धमाके के साथ हम लोग आने वाले हैं। और उनतीस नंबर से जो हमारा टारगेट बैच स्टार्ट हुआ है, इसके मजे आप बिल्कुल ले सकते हैं। क्लियर है सबको? हाँ जी, सभी लोग सेशन को जरूर लाइक करेगा। हाँ जी बिल्कुल, टेलीग्राम पर हम लिंक भेज देंगे, टेलीग्राम पर भेज देंगे, ग्रुप में भेज देंगे, हर जगह मैं लिंक भेज दूंगा और सारी जगह जो भी आप जुड़े हुए एप्लीकेशन वहां भी चला जाएगा। तो तैयार रहिएगा सभी लोग, ठीक है। और बहुत अच्छे से हम लोग लेके चलने वाले हैं। चलिए आज का सेशन हम लोग यहीं रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, वंदे मातरम।